Om Puri के सबसे गहरे दोस्त Raza Murad ओम की दुनिया को अलविदा कहने के बाद इन दिनों काफी दुखी हैं। NMF news से एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए Raza Murad ने ओम की मौत से जुड़ी मिस्ट्री और उनके व्यक्तित्व के बारे में कई बातें शेयर की हैं। Raza Murad ने बताया कि Om Puri इतने नरम दिल थे कि वो उन्हें मोमपुरी कहा करते थे।
नहीं, मेरी बातें तो उनसे अक्सर होती रहती थी और मैं अक्सर उनसे मजाक में कहता था कि भाई तुम बहुत ही नरम दिल के इंसान हो, तुम्हारा नाम Om Puri नहीं मोमपुरी होना चाहिए, मोम की तरह नरम हो तुम। उनसे काफ़ी मेरा हंसी मजाक भी चलता था। बहुत ही भावुक किस्म का जज्बाती इंसान था। और देखिए क्या होता है कई बार कि ज़िंदगी में आपको लड़ाइयाँ लड़नी पड़ती हैं, जग से लड़ाई लड़नी पड़ती है, घर में कई बार लड़ाइयाँ लड़नी पड़ती हैं। अगर जग से आप लड़ रहे हैं और घर में शांति है तो आप सिर्फ एक फ्रंट पे लड़ रहे हैं, लेकिन अगर जग से आप लड़ रहे हैं और घर में अशांति है तो दुनिया में कोई भी आदमी इतना मजबूत पैदा नहीं हुआ कि एक साथ वो दोनों फ्रंट्स पे अकेला लड़ सके। Om Puri, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि बहुत ही भावुक इंसान थे और इन टेंशन्स की वजह से बोतल का सहारा लेने लगे थे, शराब ज़्यादा पीने लगे थे, दिन में भी पीने लगे थे और उसका असर उनके चेहरे पे, उनके स्वास्थ्य पे, उनकी ज़बान पे दिखाई देने लगा था। और इंसान बट जाता है ऐसे में। घर में अगर किसी किस्म की कोई रंजिश है या टेंशन है तो अच्छा काम इंसान से बाहर भी नहीं होता है, बाहर भी इंसान को सुकून नहीं मिलता, चैन नहीं मिलता अगर घर में किसी किस्म की कोई टेंशन है तो।
Om Puri की मौत पर बरकरार सस्पेंस पर Raza Murad ने कहा कि पूरी रिपोर्ट आने तक इस पर कुछ भी कहना गलत होगा।
भाई देखिए, जब तक ये रिपोर्ट पूरे तौर पर पब्लिक नहीं हो जाती, जनता के सामने नहीं आ जाती, तब तक कुछ कहना मुश्किल है। दस मुंह होते हैं, दस बातें होती हैं, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, लेकिन सच्चाई तो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के बाद आएगी और देखिए, ज़्यादा शराब पीना या ज़्यादा टेंशन में रहना, टेंशन और शराब की ज़्यादती तो इंसान की सबसे बड़ी दुश्मन है। तो सेहत पे तो उनका असर हो रहा था इन बातों का। अब उनके निधन के पीछे क्या है, क्या राज है, क्या रहस्य है, ये तो वो रिपोर्ट ही बता सकती है। लेकिन अब यह है कि इंसान चला गया, चला गया, उसकी यादें रह गई हैं। एक बात ज़रूर कहूँगा कि छियासठ साल की उम्र जो है कोई ज़्यादा उम्र नहीं है। इतनी उम्र में जितना उसने काम किया, अपनी अदाकारी का उसने लोहा मनवाया,
हॉलीवुड तक।
हाँ, राष्ट्रीय स्तर पर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, और बहुत उन्होंने इज्जत कमाई, बहुत उन्होंने अपने प्रशंसक पैदा किए करोड़ों की तादाद में, और बड़े अलग-अलग किस्म के उन्होंने किरदार किए। तो ये अपने आप में जो है एक बहुत बड़ा जो है अचीवमेंट है, बहुत बड़ा उनका योगदान है भारतीय सिनेमा के प्रति, वो कभी भुलाया नहीं जा सकता।
Om Puri के साथ Raza Murad की जिंदगी के सबसे मजेदार लम्हे की कहानी भी जान लीजिए।
देखिए, ऐसा है कि आ, कई बार हम लोग आउटडोर शूटिंग्स में शाम को साथ बैठते थे, कुछ अपने दिल की बात वो करते थे, कुछ हम अपने दिल की बात करते थे, और कुछ अनुभव हमारे फिल्मों के बारे में, लोगों के बारे में, उस पर हम बात करते थे। हमारा आपस में मजाक भी बहुत चलता था। मैं इंस्टीट्यूट में उनसे पाँच साल सीनियर था, पाँच साल। तो खैर वो सीनियरिटी और जूनियरिटी जो है हमारी दोस्ती में कभी आई नहीं, लेकिन बहुत ही सीधा सा आदमी था, दिल से बिल्कुल जैसे अम्बाले का एक, एक सीधा साधा, एक साधारण से परिवार का एक सदस्य था वो। इस शोहरत का, इस दौलत का, इस नाम का, एक इज्जत का, इस यश का उस आदमी पे कोई असर नहीं था। बहुत ही सादा तबीयत इंसान था वो, और बहुत बड़ा नुकसान है हम सबका। खैर जाना तो सभी को है, वो जल्दी चला गया, लेकिन अगर आप तस्वीर का दूसरा रुख देखें तो वो इतना काम भी कर गया है कि जब तक हमारी फिल्म इंडस्ट्री रहेगी, जब तक उसकी फिल्में रहेंगी, वो याद किया जाएगा, वो एक, एक जिंदा मिसाल होगा।
आपको बता दें कि 6 जनवरी को छाछठ साल के Om Puri की मौत हो गई थी, जिसके बाद से पूरा बॉलीवुड शोक में डूबा हुआ है। NMF news की रिपोर्ट।